एलो बच्वो में निकालने सारे पहले जिनकी एक्सियस के पैर्लर होगी हमारे यौ घुनसेप्ट और की कॉंसेप्ट आप पी को सौल करने में तो की कोंसेप्ट आपके हमारे पस है एक्वेशंन हमारे जो किसकी एक्वेशंन पेराबोला के, ओव पेराबोला जिसके मार पास एक्से के है, पैललर है, वाइक्से के, वोस एक्से आर पैरलल तो य एक्से इस, वो मार पास के होते है, हमार रजाती है, एक्स माइनस एक्स का, कम्प्लीट से, इस इक्वल स्टू, पोर ए, इन्टो मार पास यहां पर क्या आता है, यहां पर हमार पास का, जो ही एक्स को मा के है, यह के हमारा सेंटर है, इस सेंटर हमारे पैराबोला का, और जो आर पास यह है, यह एक है, यह है हमारा is distance यह हमार के distance है इसका over text from कि से हमारे focus है focus यह था हमारा first की concept second की concept हमार का से की differentiation of x minus h का complete square with respect to x यह मार का दोगता है यह मार का दो इन्टो x minus h की इन्टो मार का देगा differentiation of x minus h को मार का होती है one minus zero means one यहां पर जो हमारा h किसको बिलुँग कर रहे है यह हमारा बिलुँग कर रहे है तो हमारे पस क्या आजएगा हमारा पस आजएगा की एकवेशन चैक्ट अगी जीरो अगोडिंग को फूर्चन हमार पस क्या आजएगा हमार पास आजएगा कि एकवेशन और पैराबोला हमारा पास क्या बनेगी वह हमारा पास बनेगी कि X minus H का complete scale which is equal to 4A into Y minus K because हमारा पैराबोला का है Y से के पहले है तो हम गहांगे तो differentiate कर देंगे with respect to X differentiate with respect to X और का complete this implies हचा है जब differentiate करेंगे इसको X minus H को with respect हमार पास क्या है मार पास बनेगे 2 into X minus H या आपकमेंट की कंसेप्ट में बताया था which is equal to 4A तो हमारा क्या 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 हमारा पास बनेगे 4A into differentiation of Y minus के और मार पास बनेगे 2a into d y by d x ये इविए कमेंट की कंसेप्ट में बताया था हमार पास या आपका आपका जेगा this implies that आपका जेगा x minus H जो हमारा क्यों एक जो जेगा वह हमारे क्वाए क्वाल हो जेगा 4a divided by 2 means 2a into dy by d x k differentiate अब हम करेंगे differentiate कर देंगे, बोथ साइट को भी X के respect में, बोथ side with respect to X, this implies that differentiation of X with respect to तो इसमोरा से है कि 1, minus differentiation of H with respect to X से हैं रहा से है कि 0, because H हमारे आपके एक arbitrary constant है, which is equal to circle आजगा, यह हमारे एक बोला आजगा, 2A, तो हमारे आपके बाज़ेगा, 2A into differentiation of D Y divided by D X means D square Y divided हमारे पास कहा जगा, D X square, this implies that 1 divided by 2A हमारे आपके बाज़ेगा, यह हमारे आपके बाज़ेगा, D square Y divided by D X K, अब हमें रहे इसको एक बार रूट डिफरेंटेर रहे ताकि यह मारे पास जोई लास्ट आरविट पॉंस्ट बच्चा यह यह भी मारे रहे रहे वज़े, eliminate होजे, differentiate कर देंगे हम क्या, बोथ side, X के respect बोथ side, with respect to X, this implies that, देको मारे पास 1 divided by 2A मारे रहे के बने constant, तो जब इसको differentiate करेंगे, with respect to X, मारे पास क्या ज़ेगा, 0 which is equal to, जब differentiate करेंगे, इसको D square Y divided by D square को with respect to X, मारे पास हम पे क्या ज़ेगा, D cube Y divided by D X cube, this implies that D cube Y divided by D X cube, यह हमारे रहे हमारे required differential equation, so the final answer is D cube Y divided by D X cube is equal to 0, I hope you will understand it well, all the best, thank you.